Hello friends, welcome back to colour of threads. आज के इस video में आप सीखेंगे velvet या shaneel fabric के ऊपर आपने Plazo की cutting और Stitching कैसे करनी है, किन बातों का आपने ध्यान रखना है। और इसी के साथ अगर आप channel पर नए हो तो channel को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो देखिए, Plazo बनाने के लिए मेरे पास है shaneel fabric है और ये मेरा वन मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा फैब्रिक है जिसकी विड्थ है सिक्सटी इंच और स्मॉल साइज़ के लिए इतना फैब्रिक काफ़ी है क्योंकि इसका विड्थ काफ़ी ज़्यादा होता है। और अगर आप बड़े साइज़ के लिए बना रहे हो तो 1.5 मीटर का फैब्रिक लें। अब बात करते हैं Cutting के लिए आपने फैब्रिक को कैसे फोल्ड करना है। अब देखिए, velvet या शनील के फैब्रिक के ऊपर इस तरह से जो बॉर्डर वाली साइड है ये इसकी लंबाई वाली साइड है और ये इसकी विड्थ वाली साइड है। और शनील का फैब्रिक देखिए, इसमें बहुत ज़्यादा इस तरह से स्ट्रेच होता है, इसीलिए इस पर हम लाइनिंग अटैच नहीं कर सकते। velvet के ऊपर हम लाइनिंग अटैच करते हैं। इसके बाद हम चेक करेंगे इसकी राइट और रॉन्ग साइड। इसके लिए हाथ को इस तरह से लंबाई वाली साइड से नीचे की तरफ लेके जाएं। तो दोनों साइड से कपड़े को हम इसी तरह से चेक करेंगे। पहले एक तरफ से चेक करना है। तो ऐसे जब आप हाथ को लेके जाएंगे तो अगर आपको लगता है आपका हाथ थोड़ा सा भी रुक रहा है, आपकी छोटी छोटी जो रुई है वो आपके हाथ को रोक रही है, तो वो उल्टी साइड होगी फैब्रिक की। और जब हम इस तरह से ऑपोजिट साइड से हाथ को नीचे की तरफ लेके जाएंगे तो इस तरफ से मेरा हाथ बिल्कुल भी नहीं रुक रहा है, तो ये फैब्रिक की right side है। अब मैं आपको पास से भी दिखा रही हूँ ताकि और अच्छे से समझ आए। अब ये किनारे वाली साइड है और ये है चौड़ाई वाली साइड। अब जब हम हाथ को इस तरह से लेके जाएंगे तो मेरा हाथ है बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं रुक रहा है, ये कपड़े की सीधी साइड है। तो मेरे फैब्रिक की रुई इस तरफ है, ये हमारी बॉटम साइड होगी। और जब मैं इस तरफ से देख रही हूँ तो यहाँ पर जो रुई है मेरे हाथ को रोक रही है, तो ये उल्टी साइड है। एक और बात का ध्यान रखना है, आपने इस तरह से कपड़े को झुक के देखना है एक साइड से, लंबाई वाली साइड से जब आप देखोगे, जब आप इस तरह से झुक के देखोगे एक तरफ से आपको ये शाइनी दिखाई देगा और दूसरी तरफ से ये मैट दिखाई देगा। अब दोनों में से आपकी पर्सनल चॉइस है, सूट आपको मैट चाहिए या ग्लॉसी लुक में। तो अगर आप मैट रखना चाहते हो इस तरफ आपका शोल्डर आएगा कुर्ती का और नीचे की तरफ आपका घेर आएगा। और दोनों में से जिस साइड में आप सूट बनाओगे वही सामने से आपके सूट का कलर आएगा। और अगर आपको मैट Plazo बनाना है इस तरफ आपकी बेल्ट रेडी होगी। और मुझे ग्लॉसी लुक में इस सूट को रेडी करना है, इसलिए मैं इसे जिस तरफ मेरी रुई है उसी तरफ से मैं बनाने वाली हूँ इसे। इसके लिए सबसे पहले कपड़े की चौड़ाई में डबल फोल्डिंग कर लेंगे। और देखिए, इस फैब्रिक की विड्थ काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर आप Plazo स्मॉल या मीडियम साइज़ के लिए बना रहे हो तो फ्रंट और बैक के पल्ले आपके विड्थ में से ही निकल जाएंगे। अब फोल्डिंग के बाद देखिए, लंबाई में जो इसकी किनारी है इसे हम कट करके अलग कर देंगे। अब सबसे पहले यहाँ पर हम बॉटम फोल्डिंग के लिए मार्क करेंगे। तो बॉटम फोल्डिंग में मैंने टू इंच रखा है, तो टू इंच पर मैंने इस तरह से लाइन ड्रॉ कर दी है। अब इस लाइन से ऊपर की तरफ हम रेडी लेंथ के लिए मार्क करेंगे। तो मेरी रेडी लेंथ है थर्टी सेवन इंच की।
तो यहाँ पर मैं 37 इंच पर मार्क करूँगी। ये ऑलरेडी मैंने फिक्स फैब्रिक लिया है। तो टोटल फैब्रिक में से जितनी मुझे फैब्रिक की ज़रूरत थी, मैंने उतना Plazo के लिए ये फैब्रिक कट कर लिया था पहले ही। तो रेडी लेंथ के ऊपर आपने इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और ये ऊपर वाली साइड पर दो इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक है इलास्टिक फोल्डिंग के लिए। अब यहाँ पर जो भी आपका हिप मेजरमेंट है, उसका चौथा भाग यहाँ पर मार्क करेंगे। तो मेरा हिप मेजरमेंट है थर्टी एट, उसका वन फोर्थ पार्ट होगा नाइन पॉइंट फाइव इंच। अब इस मार्किंग से 1.5 इंच आगे की तरफ लूजिंग के लिए मार्क करेंगे और सभी साइज़ में आपने ये लूजिंग 1.5 इंच की ही देनी है, चाहे वो velvet फैब्रिक है चाहे shaneel Fabric है। अब इस मार्किंग से नीचे की तरफ हमें क्रॉच लेंथ के लिए मार्क करना है। तो मैं स्मॉल साइज़ के लिए बना रही हूँ, तो स्मॉल साइज़ के लिए आपने 11 इंच पर क्रॉच लेंथ लेनी है। मीडियम टू लार्ज साइज़ के लिए 12 इंच पर मार्क करें और एक्सल साइज़ के लिए 13 इंच पर मार्क करें। उससे ज़्यादा आपने क्रॉच लेंथ नहीं लेनी है, क्योंकि velvet या shaneel Fabric के ऊपर अगर आप क्रॉच लेंथ ज़्यादा रखोगे तो आपका क्रॉच से जो फैब्रिक है वो फट जाएगा। तो यहाँ पर मैं स्मॉल साइज़ के लिए बना रही हूँ, तो मैंने इलेवन इंच पर मार्क करा है। अब इन दोनों मार्किंग को सीधी लाइन के साथ जोड़ देंगे। अब यहाँ पर क्रॉच की गुलाई देंगे। स्मॉल टू मीडियम साइज़ के लिए टू इंच की क्रॉच मार्किंग करेंगे। लार्ज साइज़ के लिए 2.5 इंच पर और एक्सल साइज़ के लिए थ्री इंच पर मार्क करें। अब यहाँ पर क्रॉच की गुलाई दे दी है। अब जो आपने क्रॉच की मार्किंग की है वही सेम मार्किंग क्रॉच के बिल्कुल सामने भी करें। तो यहाँ पर भी मैंने 11 इंच पर मार्क करा है। अब दोनों मार्किंग के ऊपर टेप को इस तरह से रखते हुए सेंटर मार्किंग करेंगे। तो मेरी सेंटर मार्किंग आई है 6.5 इंच पर। अब ये 6.5 इंच की मार्किंग सेम हमें बॉटम के ऊपर भी करनी है इस तरह से। अब जो भी आपको Plazo बॉटम की लूजिंग चाहिए उसे सेंटर मार्किंग से हाफ इस तरफ से और हाफ इस तरफ से मार्क करेंगे। तो मुझे बॉटम लूजिंग चाहिए 8 इंच, तो सेंटर मार्किंग से 4 इंच इस तरफ से मार्क करूँगी और सेंटर मार्किंग से दूसरी तरफ भी 4 इंच पर इस तरह से मार्क करेंगे। अब स्केल या टेप का यूज़ करते हुए क्रॉच मार्किंग को बॉटम मार्किंग के साथ इस तरह से जोड़ देंगे। अब इस तरफ से स्केल को इस तरह से घुमा के यहाँ पर भी हल्की सी गुलाई दे दें। तो ये फ्रंट पैनल की मार्किंग बिल्कुल कंप्लीट है। अब इसे कट कर देंगे। तो फ्रंट पैनल की कटिंग होने के बाद अब हम बैक पैनल की कटिंग करेंगे। इसके लिए साइड फैब्रिक के ऊपर फ्रंट पैनल को इस तरह से सेट करेंगे। अब देखिए जो बैक की जो क्रॉच लेंथ होगी वो फ्रंट से थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे ताकि बैठने में प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर स्मॉल साइज़ के लिए मैं बना रही हूँ, तो स्मॉल साइज़ में एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा काफ़ी रहता है, तो एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे बैक पैनल को। स्मॉल टू मीडियम साइज़ में हमें बैक के क्रॉच लेंथ में एक इंच प्लस करना होता है और एक्सल साइज़ में हम टू इंच का प्लस लेते हैं। तो यहाँ पर मेरा बैक पल्ले में मैंने एक इंच का प्लस लिया है। अब यहाँ से हम मार्क करेंगे 1.5 इंच पर। स्मॉल टू लार्ज साइज़ के लिए ये मार्किंग आपने 1.5 इंच तक ही करनी है और एक्सल साइज़ के लिए ये मार्क आप करें 2 इंच पर। अब फ्रंट क्रॉच के बिल्कुल सामने भी 1.5 इंच पर मार्क करेंगे। अब फ्रंट क्रॉच को ऊपर की मार्किंग के साथ इस तरह से सीधा जोड़ दें।
यहाँ पर भी सीधी लाइन खींच दें। अब यहाँ पर क्रॉच एरिया की गुलाई देंगे। अब बॉटम साइड पर हम वन इंच के लिए मार्क करेंगे। सभी साइज़ में ये लूजिंग आपने वन इंच की ही लेनी है। अब क्रॉच मार्किंग को बॉटम मार्किंग के साथ जोड़ देंगे। फोल्डिंग के लिए मार्किंग करें। वन इंच पर जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसे फ्रंट पैनल के साथ इस तरह से तिरछा जोड़ देंगे। इस साइड से हमारी कोई भी मार्किंग नहीं आएगी। इसे एज it is cut करेंगे। तो बैक पैनल की मार्किंग भी बिल्कुल कंप्लीट है, अब इसे कट कर देंगे। तो कटिंग करने के बाद अब हम इसकी Stitching देखेंगे। और velvet या शनील को स्टिच करने के लिए आपने 11 नंबर नीडल का यूज़ करना है। और ये फ्रंट के टू पैनल्स हैं और ये बैक के टू पैनल्स। अब सबसे पहले हम दोनों पैनल्स के ऊपर इस तरह से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए क्रॉच स्टिचिंग करेंगे। क्रॉच स्टिचिंग के बाद अब बैक पैनल के ऊपर फ्रंट पैनल को रखेंगे। इसके लिए बैक पैनल को इस तरह से ओपन करेंगे। अब इसके ऊपर फ्रंट पैनल को इस तरह से ओपन करके रखें। अब Plazo के दोनों साइड पर साइड स्टिचिंग कर देंगे। साइड स्टिचिंग के बाद बॉटम के ऊपर हमने जो फोल्डिंग के लिए फैब्रिक छोड़ा था उसे इस तरह से डबल फोल्डिंग करते हुए यहाँ पर स्टिच कर देंगे। और velvet या shaneel Fabric को जब भी आप इस तरह से फोल्ड करके स्टिच करेंगे तो ध्यान रखें फैब्रिक को बिल्कुल भी ना खींचें। अब बेल्ट रेडी करने के लिए इलास्टिक लेंगे। इलास्टिक देखिए जो भी आपका फुल बेस्ट मेजरमेंट होगा उसमें से चार इंच कम करने के बाद इलास्टिक की लेंथ लें और फिर दोनों किनारों को ऐसे ओवरलैप करके इस पर स्टिच कर दें। स्टिच करने के बाद इस तरह से आपकी बेल्ट रेडी हो जाएगी। अब इस बेल्ट को जो हमने टू इंच का फोल्डिंग मार्जिन रखा था, यहाँ पर इस तरह से बेल्ट को रखते हुए फैब्रिक को डबल फोल्ड करेंगे और फिर फोल्डिंग के बिल्कुल किनारे पर हमें स्टिच करना है। देखिए इस तरह से हम पहले कपड़े को डबल फोल्ड करेंगे। जब भी आप फोल्डिंग के ऊपर स्टिच करें तो ध्यान रखें ये स्टिच आपके इलास्टिक के ऊपर नहीं आनी चाहिए, क्योंकि इलास्टिक को खींचते हुए इसे हमें पूरी कमर के ऊपर इस तरह से सेट करना है। और अगर आपने इलास्टिक पर स्टिच कर दिया तो इस तरह से आपकी इलास्टिक नहीं खिंचेगी। फोल्डिंग के बाद इलास्टिक को चार से पाँच बार इस तरह से अच्छे से स्ट्रेच करना है, जिससे जो आपकी इलास्टिक होगी वो कमर पर अच्छे से सेट हो जाएगी। इसके बाद इलास्टिक को इस तरह से खींच के इसके सेंटर में भी स्टिच कर दें। तो बेल्ट हमारी बिल्कुल रेडी है। इसके बाद बॉटम साइड से दोनों पैनल्स को इस तरह से बराबर करेंगे और क्रॉच एरिया से भी दोनों पैनल्स को इस तरह से बराबर करते हुए अब इस पर बॉटम से शुरू करते हुए दूसरे बॉटम तक स्टिच करके इसे रेडी कर दें। तो ये Plazo हमारा बिल्कुल रेडी है। तो ये मैं फुल सूट रेडी कर रही हूँ जिसका मैंने Plazo रेडी किया है और कुर्ती पर भी मुझे लेस और बीड्स के साथ डिज़ाइनिंग करनी है, जिसका फुल वीडियो नेक्स्ट वीक मेरे यूट्यूब चैनल पर आएगा। इसीलिए Plazo को भी थोड़ा डिज़ाइनर लुक देने के लिए मैंने दो डिफरेंट साइजेस के बीड्स का यूज़ किया है, जिसे मैं इस तरह से रैंडमली बॉटम के ऊपर अटैच कर दूँगी। तो इन बीड्स को मैं थ्रेड की हेल्प से इस तरह से अटैच कर दूँगी। तो बीड्स लगने के बाद ये हमारे Plazo का फाइनल लुक है। ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। और कुछ ही दिनों में मैं इसकी कुर्ती डिज़ाइन भी आपके साथ शेयर करूंगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।